नमस्कार बहुत स्वागत है आपका साल भर में आने वाली पुर्णिमा में कार्तिक पुर्णिमा का बिसेश महत्व है क्योंकि इस दिन पूजा पाठ ब्रत तिवार और तमाम तरह के कर्मकान भी किये जाते हैं इस दिन देव दीपावली मनाने का भिदान है माननेता है कि भगवान सिव ने त्रिपरा सूर राक्षस का बद कर देवताओं को उनका स्वर्ग पुनह प्रदान किया था इसलिए सिव जी को इस दिन विशेश तोर पर दूद दही सहद घी और गन्ने के रस से अभिसेख किया जाता है और दूसी तरफ भगवान विश्णू ने मतस्य अवतार लेकर प्रलय काल में धर्ती पर जीवन की रक्षा की थी इसलिए धर्ती पर कार्तिक पुनिमा के दिन देव दिपावली मनाई जाती है और मानेता है इस दिन गंगा घाट पर देवी देवता स्वेम आकर दिवाली मनाते हैं तो इसलिए इस दिन दीपदान करने का विशेश महत्व है तो कार्तिक पुनिमा के दिन पूजा पाठ ब्रत करने के साथ कुछ परियोग भी किये जाते हैं जो आपको मालक्षमी भगवान विश्णू का आसिरबात प्राप्त करने का अधिकारी बना देता चुकि इस दिन चंद्र गरहन भी लगने जा रहा है फोटा सा प्रियोग जो सिक्के का प्रियोग है अगर आप करते हैं तो आपके जीवन में जो धन की मुश्किले हैं वो कम होगी वो बचत होने लगती है तो सबसे पहले हम आपको बता दें आपकी जानकारी के लिए जब भी किसी से आप पैसे लेते हैं तो पैसे पांचों उंगली से पकड कर लीजिए तो बरकत बनी रहेगी क्योंकि सभी 9 के 9 ग्रह का 7 आपको मिलेगा उस धन को बढ़ाने में बरकत देने में कोई विवेक्ती आपको दो उंगली से पकड कर पैसे देता है तो वो पैसे आपको बरकत नहीं देगा इसलिए कोसिस करें जिन से आप पैसे ले रहे हैं वो भी सभी उंगली से पकड़ के ही आपको पैसे दे और आप भी सभी पांचों उंगली पकड़ कर ही पैसे लीजिए तो ये तो थी सिंपल सा परियो दूसरा आप कोसिस करें की जैसे की सिक्का क्वाइन जो होता ऊद न वो जब भी आप किसी को कोई नेग देते हैं तो 11 11 21 ऐसे दें सिर्फ 10 दे दिये बीस दे दिये 52 ऐसे अνत दिजे एक छोटा सा काम कीजिए, एक सिक्का ले लें अब इस सिक्के के साथ आपको एक लॉंग चाहिए और एक लाल रंग का कपड़ा अब इसको मा लक्षमी के सामने कपड़े पर लॉंग और सिक्का रखकर रखते ये प्रियोग आप किसी भी अमवस्या के दिन, पुर्णिमा के दिन खड़ सकते हैं रखने के बाद इसको आप आप चाहें तो लक्षमी की का मंद्र जब कर सकते हैं ओम सिरियानमा फिर इसको बांध कर धन के अस्थान पर या परस में रख लें बरकत होने लगती है दूसरा कई बार होता है कि आप के जीवन में धन की मुश्किलन ज्यादा परिसान करती है तब आप एक सिक्का ले लें अब इस सिक्के पर आप अपने नाम का पहला अक्षर लिखें सिंदूर से भी लिख सकते हैं लाल रंक के पेंट से नेल पॉलिस तो आपके घर में होगा उससे भी लिख सकते हैं अपने नाम का पहला अक्षर अब हिंदी में इंगलीस में आप किसी भी भासा के लोग हैं अपने भासा के नुशार लिख लें अब अपने घर की छट पर जहां पानी का टंकी है न उसके उपर रख दे नाम का पहला जो अक्षर लिखा है आपने वो आस्मान की तरफ होगा सिक्के पर जो लखा है आपने और रात भर चंद्रमा की छाया में रहने दे फिर अगले दिन सुबाइस को उठा कर अपने पर्स में रख लें जब तक ये सिक्का आपके पास है आप देखिएगा धन आता रहेगा कई बार कर्ज बहुत परिसान करता है तब एक छोटा सा काम करें एक सफेद रंग का कपड़ा ले लें इस कपड़े पर आप एक चुटकी लाल मसुड की डाल एक चुटकी चावल अक्छा जिसको कहते हैं और एक सिक्का इसको बांध कर अपने उपर से साथ बार उल्टा वार लें या तीन बार और कहीं भी पीपल के नीचे रख दें बिना पीछे मुरे घरा जाएं आपका कर् अगर धन की मुश्किल जादा परिसान करें तब आप एक चोटा सा काम कीजिएगा आपके घर में मिट्टी का कलस तो होगा उस कलस में या नहीं है तो आपके घर में दिया होगा दिया ले लें दीपक में आप एक स्वस्तिक बनातें सिंदूर से अब उसमें पानी रख दे और एक सिक्का रख दें और अगले दिन पानी को आप पौधे में डाल दें इस कलस को आप सुरक्षित रख लें सिक्का को उठा कर अलग से रख दें अगले दिन इसको फिर से करें यानि कि जैसे कि आपने आज किया तो कल भी करें ये परियोग लगातार पांस दिन को धन समाल के धन की स्थान पर रख लिए गा बरकत बढ़ा देता है और एक जीश घर में चाहते हैं कि को अस्थाही लक्षमि हो बास तब आप के उत्तर पस्चिम दिसा में रख दे, संभाल कर, धन बढ़ता चला जाएगा, धन की कमी ही नहीं होगी, मा लक्ष्मी को प्रसंद करने के लिए एक छोटा सा काम कीजिए, आप अपके घर में अगर चांदी का प्लेट है तो अच्छी बात, नहीं तो आप एक प्लेट ले ले और इसमें एक सिक्का रखें, और इसके उपर चाबल के कुछ दाने रखें, और इस बरतन को आप अपने घर के पुझा स्थान पे रख दे, यानि की प्लेट के उपर आपको सिक्का रखना है, चाबल के कुछ दाने रखना है, और कुम-कुम से पुझा वेगरा करें, और जब भी आपको कुछ खास काम के लिए जाना हो तो उसमें प्लेट में से एक चावल के दाने अपने पास रखके चले जाएं या सिक्का भी रख सकते हैं ऐसा करने से आपका वो काम पूरा होगा। अगर सनिदेव की प्रिशानी है तब एक काला रंग का कपड़ा ले ले उस पर एक कॉइन डग दे और इसके साथ ही तोड़ा सा काली उडद एक मुठी सवा मुठी ले ले थोड़ा सा काला तिल इसको बांधे काले कपड़े में और अपने उपर से तीन वार या पाँच वार उतार ले और ले जाकर कहीं भी पीपल के नीचे रख दे सनी समंदी जो भी दोस होगा वो समाप्त हो जाएगा तो ये किस्मत बदलने वाले टोटके हैं जो आपके जीवन की हर मुश्किलों से आपको बाहर निकालेगा वैसे गनेज जी को चुकि इस बार बहुत खास दिन बना है और जब भी अमोस्यतिती हो या बुद्वार का दिन हो उस दिन एक चोटा सा काम कीजिए आप जब गनेज जी की पूजा करते हैं तो एक सिक्का और एक सुपाडी गनेज जी को और पित कर दें और जब भी किसी खास काम से जाएं तो जो सुपाडी है सिक्का गनेज जी के पास रहने दे उसको अपने पौकिट में लेके चले जाएं काम आपका सफल होगा फिर लाके सुपाडी को गनेज जी के सामने रख दीजिएगा कई बार होता है कि आप के घर में पैसा नहीं ठिकता तब ऐसे में आप कलस वाला उपाई कीजिएगा जो हमने कहा कि मिट्टी के कलस में आप स्वस्तिक बनाईए और एक सिक्का रख दीजिएगा धन की बरकत होती है उससे हमेशा ही रखे रहें तो वो भी और अच्छा रहेगा वैसे पूजा अस्थान पर आप चावल और दुर्वा के साथ सिक्का जगर रखते हैं तो वो आपके खुशियों में चार चांद लगाता है ये परियोग आपको एकदम से धन की मुस्किल से बाहर निकाल लेगा लेकिन अगर आप सिपजी के मंदिर में पूजा करतें जाते हैं और सिपजी को पूजा करने के बाद दक्षिना की रूप में कुछ सिक्के का भेट करते हैं तो ऐसा करने से भी सिपजी की किरपा से जीवन में धनकी कमी नहीं होती और साम के वक्त जब आप दिया जलाते हैं तब दीपक में सिक्का डाल कर ही जलाएं और ये सिक्का रूच आप डालिएगा नकात्मक उर्जास माप्त होगी और अच्छे अपसर जीवन में मिलेंगे जो आपके जीवन की हर मुस्किलों से आपको बाहर निकालेगा और आप चाहते हैं कि नौकरी बैपार में खूब आपकी तरक्की हो तब ऐसे में आप क्या करेंगे एक लाल रंग का कपड़ा में आप एक सिक्का बांद कर अपने धन के अस्थान पर रख दें और इस सिक्के को कभी खर्च मत कीजिएगा और हमेशा ही खास कर सनी बार के दिन आप गरीबों को खाने पीने के वस्तु का भी दान कर सकते हैं किसी भी अमवस्या को भी कर सकते हैं अगर भाग साथ ना दे तो अपने पर्स में एक मोर पंक और एक सिक्का हमेशा रखिए जीवन की मुस्किले कम होंगी और हर राह पर भगवान का साथ मिलेगा वैसे तो इस बार की पुर्णिमा बहुत खास है इसलिए जब भी आप पवित्र नदी सरोवर में नहाएं तो एक सिक्का पवित्र नदी में जरूर डालें ये जीवन की मुस्किलों को कम करेगा तो इस दिन पवित्र नदी सरोवर में नहाने का और नदी में सिक्के डालने का भी विधान है अगर आप गंगा जी के किनारे दीप दाउन करते हैं तो फिर बहुत अच्छी बात क्योंकि ऐसा करने से मुस्किलें भी कम होती है और बैकुंठ लोग को मरने के बाद मुख्ष प्राप्त कर आप प्राप्त करते हैं और अगर लक्षमी टिकती ही नहीं तो थोड़ा सा धनिया और एक सिक्का एक मिट्टे के बरतन में रखकर अपने घर के पुजास्तान पे रहने दें एक मेने के बाद इस सिक्के को उठा कर समाल के रखिए और धनियों को गमले में बो दीजिए देखिएगा कैसे किसमा साथ देता है लेकिन अगर बुरे सपने आते हों टेंसन ज्यादा है तब रात में सोने के पहले आप एक सिक्का और एक तूलसी का पत्ता रखकर सो जाएए अगले दिन तूलसी का पत्ता मिट्टे में दवा दें सिक्का किसी पास के मंदिर के दान पेटी में डाल दें तो हम आपसे भी दा लेते हैं जानका रही अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेर करें और कमिंट में हरहर महादेव चरू लिखे